हेलो बच्चों, देखो आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर इलेवन और पिछली वर्कशीट में आपने पढ़ा था चुंबक के बारे में कि चुंबक के क्या गुण होते हैं, कैसे उसमें नॉर्थ और साउथ पोल होता है और वो किस प्रकार से धातुओं को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है, कुछ प्रकार के पदार्थों को ही अपनी ओर अट्रैक्ट करती है, अपनी ओर खींचती है। तो देखिए आज हम पढ़ेंगे चुंबक के बारे में अधिक जानकारी। चुंबक की खोज प्राचीन यूनानी प्राकृतिक चुंबक मैग्नेटाइट की खोज करने वाले पहले लोगों में से थे। यूनानी ने सबसे पहले इस चुंबक को खोज किया। उनके लिए चुंबक एक जादुई आकर्षण था, मीन्स मैग्नेटिज्म जो था एक उन्हें लगता था मैजिकल है कुछ ये। एक चुंबकीय क्षेत्र को देखा नहीं जा सकता है लेकिन इसके प्रभाव को महसूस किया जा सकता है, तो उन्होंने इसको मैजिकल चीज़ का नाम दिया। अब देखिए सबसे इम्पोर्टेंट थिंग है कि मैग्नेटाइट एक ऐसी रॉक है जिसमें नेचुरल मैग्नेटिज्म होता है। मैग्नेटाइट इसका नाम ही ऐसा है, प्राकृतिक चुंबक, और आयरन से भरपूर है। कुछ धातुएं चुंबकीय भी बन सकती हैं, इनमें लोहा, कोबाल्ट और निकिल, ये नाम आप याद रखेंगे कि ऐसा नहीं है कि खाली लोहे में ही गुण आएगा, कोबाल्ट और निकिल में भी आ सकता है। यदि आप एक चुंबक को एक गैर चुंबकीय लोहे की पट्टी पर निरंतर एक ही दिशा में रगड़ते हैं तो आप इसे चुंबक में बदल सकते हैं और इस प्रक्रिया को चुंबकीकरण कहा जाता है। देखो कैसे पिक्चर में दिखाया है कि किसी गैर चुंबकीय पदार्थ को अगर हम बार-बार रगड़ेंगे तो हम उसको चुंबक के अंदर बदल सकते हैं। इस प्रक्रिया को चुंबकीकरण कहते हैं। ये चित्र के अंदर दिखाया गया है। अब देखिए विद्युत और चुंबकत्व। इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को विद्युत कहते हैं। जब आपका चैप्टर आएगा इलेक्ट्रिसिटी का तब आप उसमें और डिटेल में इसको पढ़ पाएंगे, लेकिन ये आपको ध्यान रखना है क्योंकि आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा था कि कोई भी जो परमाणु है उसकी जो कक्षा होती है उसमें बाहर इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं और इलेक्ट्रॉन्स के इस प्रवाह को, इलेक्ट्रॉन्स जब घूमते हैं, इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह को हम क्या कहते हैं? विद्युत कहते हैं। जैसे ही इलेक्ट्रॉन एक तार से गुजरते हैं वे एक चुंबकीय क्षेत्र बनाते हैं और वैज्ञानिकों का मानना है कि चुंबकत्व और बिजली एक, एक ही बल का हिस्सा हैं, एक ही प्रकार के different forms of a force हो गए। ठीक है, इसे विद्युत चुंबकीय बल कहते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स जिसे हम कहते हैं, वो विद्युत और चुंबकत्व दोनों मिलकर जो आते हैं उस प्रभाव को। और ये देखिए डैनिश भौतिक वैज्ञानिक हंस क्रिश्चियन ऑर्स्टेड ने विद्युत चुंबक की खोज की 1820 में। 1820 में उसने विद्युत चुंबकत्व की खोज की और ऑर्स्टेड ने जिस खोज से बहुत ऐसी ऐसी चीज़ों में मीन्स डिस्कवरीज आगे होती गई जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी आगे जाकर। तो क्रिश्चियन ओर्स्टेड का इसमें दिखाया है आपको पिक्चर भी, और ये देखो, ये तो आप देखते भी कि कैसे ये कूड़ा उठाने के लिए जितने भी वहाँ पर होते हैं कूड़े घर, उनसे मैग्नेटिज्म के थ्रू कैसे जो चुंबक वाले अट्रैक्ट कर लेते हैं इस तरह के पदार्थ, लोहे के इस तरह के जो पदार्थ जिनमें अट्रैक्शन की टेंडेंसी होती है वो चिपक के इससे अलग हो जाते हैं। तो वैज्ञानिकों ने लोहे के चारों ओर लिपटे कुंडलित तार में विद्युत प्रवाहित कर इसे चुंबक बनाने का प्रयास आरंभ किया। इस प्रकार के चुंबक को विद्युत चुंबक कहते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म से जो मैग्नेट बनी, इलेक्ट्रिक मैग्नेट है ना, इलेक्ट्रोमैग्नेट जिसे हम कहते हैं। विद्युत चुंबक की शक्ति भिन्न हो सकती है। शक्ति मीन्स पावर, कितनी मतलब उसमें कैपेसिटी है अट्रैक्शन की। तो शक्ति विद्युत धारा की मात्रा और तार को कुंडलित करने की संख्या पर निर्भर करती है। किसी भी मैग्नेट की पावर, अगर माना हमने कोई आयरन की रॉड ली, उसको भी हमने तार के लपेटे देकर, तांबे का तार लपेट कर उसको मैग्नेटाइज किया, कैसे, उसका एक सिरा हमने इलेक्ट्रिक सर्किट में और इस तरह से प्लग बनाकर सर्किट में लगा दिया, तो कुछ समय के बाद इसमें मैग्नेटिज्म आ जाता है, उसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म कहते हैं। और ये डिपेंड करेगा कि इसमें कितनी करंट फ्लो होती है बेटा, कि धारा कितनी बह रही है इसके अंदर, और दूसरी चीज़ इसमें कितने लपेटे हमने तार के दिए हैं। जितने ज़्यादा लपेटे होंगे उतनी ही अच्छी ये मैग्नेट बनेगी। ओके, अब क्वेश्चन आंसर देखते हैं। उस चट्टान का नाम बताइए जो एक प्राकृतिक चुंबक है। तो प्राकृतिक चुंबक बेटा मैग्नेटाइट रॉक, यहाँ पर आप आंसर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है चुंबकीकरण क्या है, तो इसका बड़ा अच्छा यहाँ से आपको एग्जाम्पल मिल जाएगा कि यदि एक चुंबक को किसी गैर चुंबकीय लोहे की पट्टी पर निरंतर एक ही दिशा में रगड़ते हैं तो वो चुंबक में बदल जाती है। इस प्रक्रिया को चुंबकीकरण कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत चुंबकत्व की खोज किसने की, तो विद्युत चुंबकत्व की खोज क्रिश्चियन ऑर्स्टेड ने की थी, और इसको आप अच्छे से बता देंगे कि कैसे इसमें आगे हमने इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाई है। विद्युत वाहक बल को परिभाषित करना है। विद्युत वाहक बल को आप बताएंगे कि विद्युत चुंबकत्व बल, चुंबकत्व और बिजली एक ही बल का हिस्सा होते हैं। इसे विद्युत धारा प्रवाहित करने से चुंबकीय जो प्रभाव आता है उसे विद्युत चुंबकीय बल कहते हैं। यहाँ से आप लिखेंगे विद्युत चुंबक क्या होते हैं और इसकी शक्ति को कैसे बदला जाता है। तो विद्युत चुंबक यहाँ से आप लिखेंगे कि किसी भी धातु जो मैग्नेटाइज हो सकती है उसमें लिपटे कुंडलित तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर चुंबक बनती है, उसे हम विद्युत चुंबक कहते हैं। और विद्युत चुंबक की शक्ति विद्युत धारा की मात्रा, कितनी उसमें धारा प्रवाहित होती है विद्युत धारा, और तार को कुंडलित करने की संख्या, उसमें जितने हमने कॉपर के या वायर जो भी है के टर्न्स कितने लिए हैं, इस पर डिपेंड करेगी कि कैसे उसकी पावर होगी। ओके बच्चों, तो आप इसको ध्यान से, ये बिल्कुल सिंपल ब्रीफली आपको मैग्नेट के बारे में बताया गया है, और ध्यान से क्वेश्चन आंसर अटेम्प्ट करेंगे और टाइमली रिस्पॉन्ड करेंगे। ओके, थैंक यू बच्चों।